नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है Proxima Ravi पे। अभी अभी Flipkart ने लॉन्च किया है खुद की यूपीआई सर्विस और यहाँ हम जानेंगे कैसे Flipkart पे यूपीआई अकाउंट बनाना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको कोई भी प्रोडक्ट परचेज़ करना होगा और यहाँ पे आप प्रोडक्ट देख रहे हैं और मैं इसको बाय now करूँगा। तो जैसे ही आप बाय now करेंगे तो यहाँ आपके सामने पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा और लिखा रहेगा Flipkart यूपीआई न्यू, ऐसा कुछ आपके सामने लिखा हुआ आएगा। और आप नीचे जो है ऐड बैंक अकाउंट का जो है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ ऑफर्स दिए जा रहे हैं Flipkart की तरफ से। Flipkart और एक्सिस बैंक ने टाई अप किया है, तो उसी के अनुसार जो है Flipkart ने अपना यूपीआई सर्विस लॉन्च किया है। यहाँ पे देखिए आपको जो है twenty five percent sorry twenty five rupees instant cashback मिलेगा अकॉर्डिंग टू your purchase. जितना ज़्यादा आप परचेज़ करेंगे उसी हिसाब से जो है आपका कैशबैक बढ़ता जाएगा। अगर आप Flipkart यूपीआई नहीं इस्तेमाल करना चाहते तो आप नीचे यूपीआई के ऑप्शन पे जाके दूसरा यूपीआई भी सिलेक्ट कर सकते हैं और उसको सेव कर सकते हैं, या फिर क्रेडिट या डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड का भी ऑप्शन आपके सामने है, नेट बैंकिंग का भी ऑप्शन है, वॉलेट का भी ऑप्शन है और कैश ऑन डिलीवरी का भी ऑप्शन है। यानी कि आप घर बैठे पेमेंट कर सकते हैं, आपके पास डिलीवरी बॉय आएगा और आपको जो है वहाँ पे पेमेंट करनी होगी एज अ कैश, या फिर आप यूपीआई के माध्यम से भी कर सकते हैं। और यहाँ आपके सामने यूपीआई आईडी दिख रही है, आप यूपीआई आईडी अपनी यहाँ पे सेव कर सकते हैं। यहाँ मैं आपके सामने बैंक अकाउंट ऑप्शन सेलेक्ट कर रहा हूँ और कोई भी आपका जो बैंक है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट किया है अपना ज़ीरो बैलेंस वाला खाता जिसमें मैंने अभी रिसेंटली खोला है कोटक बैंक अकाउंट। यहाँ पे मैं कोटक बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर रहा हूँ। अगर सेलेक्ट आप यहाँ पे नहीं कर पा रहे हैं तो आप नीचे ऊपर जो सर्च वाला ऑप्शन है वहाँ पे आप जाके सर्च कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं सेलेक्ट करने जा रहा हूँ और सबसे पहले आपको जो है अपना वाईफाई बंद करना होगा। वाईफाई बंद करके आपको जो है मोबाइल डाटा ऑन करना होगा, क्योंकि उसके माध्यम से जो है आपको जो है सेंड करना होगा एसएमएस अपने प्राइमरी बैंक अकाउंट में, तभी जो है Flipkart का यूपीआई वर्क करेगा और आपका जो है बैंक अकाउंट ऐड होगा Flipkart के यूपीआई से। यहाँ पे अब मैं अपना Kotak Mahindra bank zero balance वाला अकाउंट सेलेक्ट कर रहा हूँ और उसी से मैं अपनी यूपीआई पेमेंट करता हूँ। तो चलिए सबसे पहले सेलेक्ट कर लेते हैं कोटक महिंद्रा बैंक और यहाँ पे आपको अलाउ करना होगा, नीचे आपके मैसेज आ जाएगा तो आपको सभी में अलाउ करना होगा। और जैसे ही अलाउ हो जाएगा तो सेंडिंग एसएमएस वाला आ जाएगा। और यहाँ पे मैंने अपना मोबाइल नंबर चेंज कर दिया था, तो अब मैं फिर से कोटक वाला जो है मोबाइल नंबर लाऊंगा और यहाँ पे आपके सामने Flipkart यूपीआई बन के तैयार हो चुका है। आप दूसरा बैंक अकाउंट भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आपके सामने ऐड बैंक अकाउंट का जो है ऑप्शन आ रहा है। Flipkart यूपीआई को बनाना बहुत आसान है, तो इस तरह आप बना सकते हैं Flipkart यूपीआई अकाउंट।